तो गैस कैसे आपसे लोग बहुत बहुत स्वागत आपका न्यू टैक अभी सीक में तो आज मैं आपको एक ऐसी सांदासी एप्लिकेशन के बारे में बताने जा रहा हूं जिसके मदद से अगर आपका भी मोबाइल हो जाता है गरम जाकी चलते-चलते रूख जाता है गरम होन कहां से राउनलोड करना है क्या क्या सेट आप करना है यूज कैसे करना इस वीडियो में आपको सब कुछ बताऊंगा फ्रेंट वीडियो में एंटक पहने रहेगा वीडियो के स्किप बेल को लें अतकेगा ताक्वी जो कुछ आपको सम्झाओं वह आपको प्रॉपर पसंद आती है तो फंस इस लाइक के अटन को प्रेस करके हमाई वीडियो को लाइक कर लीजिए और आपने अभी तक हमाये चैनल को सस्क्राइब नहीं किया था है अपर जो रैट के लगे सबसे पहले मिल जा है और आप वीडियो को मिस्स बिलकुल भी ना कर पांस के बाद यहाँ पर देखिये कमेंड सक्षं को उप्षं दिखाए दे रहा है तो पर नचे आपको i which निदा कर देना है उसके पाद चैनल के आइकान के उपर पैस करना है दसी पैस कई कोच सप्रेस ऑएगा यहाँ पर आपको बाउट सस्ट्पा सिर्स में चले जाना है उसके निचे को दाउनलोड कर सकते हैं जिसका आपको कोई बीचाज देना नहीं पड़ेगा जैसे ही आप एप्लीकेशन को दाउनलोड कर लेंगे तो यहां पर देखे कुछ इस टाइप से अप्लीकेशन आपके वाल में आज जाएगे तो इस अप्लीकेशन को फर्स टाइम ओपन करेंगे यहां पर देखे कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा तो यहां पर आपको कुछ एड़ वगारा भी करते जाहिए यहां पर देखें का लिंग माउस्ट आपको इसको कंटीन्यू करने के वाद यहां पर देखें 3 उप्सन मिलते हैं CPU RAM बैटरी तो बन्से यहां पर दिखा देखा कि आपका CPU कित बढ़ा और यहां पर आपको RAM करना है यहां पर आपको permissions को allow करना है तो यहां पर देखे आप इस वाले application को डूर के इसकी permissions को आपको allow कर देना है उसके बाद बैक आना है बैक आने के बाद find heating apps दुबारा प्रेस करना है अब यहां पर आपके mobile में जितने भी apps उसको scan करना start कर देगा और फंस जो भी आपका apps आपके phone को heat कर रहा है यहां पर उसका यहां पर सारा आ जाएगा तो फंस यहां पर आप देख सकते हैं आपके mobile के storage जितनी ज्यादा जो application लिया है वो आपके यहां पर mobile को heat कर रहा है यहां पर आपको क्या करना है इसको cooldown के option में press कर देना है उसके बाद जैसे ही प्रेस करेंगे तो जो भी application आपके mobile में heating problem create कर रहा है उसको यहां पर वो cooldown कर देगा इसके बाद यहां पर देखिए यहां पर 2GB memory क्लियर हो गई है जिस current से मेरा mobile heat हो रहा था अब मेरा mobile heat नहीं होगा तो यह टेक रिंग दिन में एक बार आप भी अपन प्रोब्लम फिक्स हो जाएगी थिंक्यू बैंट्स